Hello and shalom everyone, praise the Lord. मैं सिस्टर ज्योति आप सभी को प्रभु क्रिस्त में एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। प्रभु आप सबको भला चंगा रखा है, मैं विश्वास करती हूँ, और प्रभु की महिमा आप सबके जीवन में सदा सर्वदा होती रहे। आमीन। प्रभु का वचन कहता है मेरे प्रियो कि ये उसका अनुग्रह है जो आज हमने एक नया दिन को देखा। बिलाप के तीन बाईस कहता है ये प्रभु खुदा का महाकरुणा का फल है कि आज हम जीवितों के बीच में जिंदा है। मेरे प्रियो, इस महामारी के दौरान भी अगर हम आज जीवित हैं तो सच में ये प्रभु का अनुग्रह है कि परमेश्वर ने हमें बचा कर रखा है ताकि हम दूसरों के लिए दुआएं करें, दूसरों को परमेश्वर के वचन से हिम्मत दें और दूसरों को प्रभु के कलाम से सांत्वना दें। हालेलुया। मैं सिस्टर ज्योति आज आपको बताऊंगी कि जो लोग प्रभु से प्रेम रखते हैं, यहोवा उन सभी प्रेमियों का रक्षा करता है। जो लोग खुदावंद पर ईमान रखते हैं, भरोसा रखते हैं और इस कठिन परिस्थितियों में भी परमेश्वर की ओर जो नजर फेर के रखे हैं, प्रभु उन लोगों को हर एक चीज में उनको सुरक्षा देता है और उनकी हर एक जरूरतों को पूरा करता है। हाँ, ये समय थोड़ा कठिन है, हालात बुरे हैं, कुछ लोग प्रभु की महिमा से बच भी जा रहे हैं और किन्हीं के घर में शोक का भी हम उस हालात को देख पा रहे हैं। लेकिन फिर भी प्रिय मेरे प्रियो, आज अगर हम जीवित हैं ना, तो सिर्फ उस खुदा का अनुग्रह है जो अब तक हमें संभाल के रखा है और हम जीवित पाए गए हैं। हालेलुया। आज मैं आपको बताऊंगी परमेश्वर के वचन से कि प्रभु कैसे अपने प्रेमियों की रक्षा करता है और प्रभु कैसे अपने लोगों को इस कठिन वक्त में भी रक्षा, रक्षक बनकर हमारे साथ चल रहा है और हमारी रक्षा करता हुआ आ रहा है। हालेलुया। आज का जो मैंने टॉपिक चुना है वो आपके लिए है, वो सिर्फ आपके लिए नहीं, वो मेरे जीवन के लिए भी है। <clears throat> आज का जो टॉपिक है, यहोवा सब प्रेमियों की रक्षा करता है। हालेलुया। आइए हम <clears throat> वचन में देखेंगे भजन संहिता 145 के अध्याय 145 का भजन संहिता साम्स 145 का 18, 19, 20 तक हम पढ़ेंगे। इसमें लिखता है, जितने यहोवा को पुकारते हैं, अर्थात जितने उसको सच्चाई से पुकारते हैं, उन सबों के वह निकट रहता है। वह अपने डरवैयों की इच्छा पूरी करता है और उनकी दुहाई सुनकर उनका उद्धार करता है। यहोवा अपने सब प्रेमियों की तो रक्षा करता है, परंतु सब दुष्टों को सत्यानाश करता है। हालेलुया।
जितने यहोवा को पुकारते हैं, अर्थात का मतलब क्या है? हर कोई उसे पुकारता है। हालेलुया। जितने लोग सच्चाई से उसे पुकारते हैं, प्रभु उनकी सुनता है। जो आत्मा आत्मा सच्चाई से पुकारते हैं, प्रभु उसके निकट ही रहता है। आमीन। प्रभु कभी भी हमसे दूर नहीं है मेरे प्रियो, प्रभु हमारे निकट ही है। जितने भी मेरे प्रिय भाई बहन, जब भी हम आत्मा से, सच्चाई से, आंसुओं से प्रभु को पुकारते हैं, वचन कहता है जितने आत्मा और सच्चाई से पुकारते हैं प्रभु उनके निकट रहता है। लिखा है कि वो अपने डरवैयों की पुकार को सुनता है और हर कोई माँगता है तो उसको सच्चाई से प्रभु देता है। लेकिन जो व्यक्ति सच्चाई से नहीं माँगता है और जो व्यक्ति किसी के प्रति छल कपट रखता है, वो व्यक्ति अगर प्रभु से मांगे तो उसे कभी नहीं मिल सकता। जिस दिन तुम खुदा की इच्छा के अनुसार चलोगे, वचन में लिखता है, जिस दिन तुम प्रभु की इच्छा के अनुसार चलोगे, प्रभु के अनुसार मांगोगे, तो प्रभु तुमको वो सारी आशीषें भर कर देगा। जितने परमेश्वर के भय में चलते हैं, प्रभु हर हाल में उसको निकालता है। वो चाहे वचन के द्वारा भेजकर, प्रभु के दास दासियों के द्वारा बोल करके, कलाम के द्वारा, प्रार्थना के द्वारा, दर्शन के द्वारा अपने डरवैयों को प्रभु बचाता है मेरे प्रियो। पुराने नियम में भी हम देखते हैं, जब नीनवे का ही हम एक उदाहरण ले, नीनवे के लोग जब गलत चीज को कर रहे थे, तब वहाँ पर भी मेरे प्रियो परमेश्वर ने योना नबी को भेजा और वहाँ पर संदेश दिया। संदेश देने पर हम जानते हैं कि वहाँ के लोगों ने पश्चाताप किया और वो नीनवे नगर बच गया। मेरे प्रियो, उसी तरह प्रभु क्रिस्त भी आज कहते हैं कि जो लोग जो लोग सच्चाई से प्रभु को पुकारते हैं, परमेश्वर उसके लिए वो कठिन हालातों में भी क्यों ना गुजरे, प्रभु उसको उस कठिन परिस्थितियों में भी निकाल लेता है। हालेलुया। क्योंकि प्रभु कहता है, वचन बीस में अगर आप देखोगे, वचन बीस में लिखता है, वो अपने प्रेमियों की रक्षा करता है। जितने जो खुदा से प्रेम रखते हैं और सिर्फ अपने लिए मांगते हैं वो लोग नहीं, जो लोग खुदा से प्रेम रखते हैं और दूसरों के लिए दुआएँ करते हैं, दूसरों की सहायता करते हैं और प्रभु से प्रेम रखते हैं, प्रभु भी उन लोगों से प्रेम रखता है जो हमेशा अपने लिए नहीं बल्कि दूसरों के लिए मदद करते हैं, दूसरों के लिए दुआएँ करते हैं, प्रार्थनाएँ करते हैं, कठिन परिस्थिति में हिम्मत देते हैं। प्रभु वैसे प्रेमियों की रक्षा करता है और सभी दुष्टों का सत्यानाश करता है मेरे प्रियो। हालेलुया। <clears throat> हमेशा प्रभु उन लोगों की सुनता है जो प्रभु के भय पर और दूसरों की मदद करता है, प्रभु से प्रेम रखता है मेरे प्रियो। हालेलुया।
आप मदद मांगे परमेश्वर से, क्योंकि मदद ऊपर से ही आती है मेरे प्रियो। मेरे प्रियो, आपकी मदद कोई संसारिक चीज से नहीं हो सकती है। जब तक खुदावंद आपके लिए मदद किसी के द्वारा करवाए ना, वो मदद आप तक नहीं पहुँच सकती। क्योंकि हमारी जो सहायता होती है, भजन संहिता 121 में कहता है कि हमारी सहायता कहाँ से आती है? आकाश और पृथ्वी के कर्ता प्रभु सृजनहार से हमें मिलती है। दाऊद भी कहता है कि मैं अपनी आँखें पर्वतों की ओर लगाऊँगा, मुझको सहायता कहाँ से मिलती है? मुझे सहायता यहोवा की ओर से मिलती है। आज आपकी मदद ऊपर से ही आती है मेरे प्रियो। संसारिक चीज तो यूँ ही मिल सकती है, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट अगर इम्पोर्टेंट देखें तो क्या है सबसे इम्पोर्टेंट आपके जीवन में और मेरे जीवन में है, वो है हमारी आत्मा, आपकी आत्मा, जिसे शैतान नष्ट करना चाहता है। इसलिए हमें सुरक्षा की भी जरूरत है मेरे प्रियो। इस महामारी के दौरान दुष्ट दुष्टों पे महामारी जो आई है कितने को नष्ट कर दिया। आज संसारिक चीज हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं हो सकती है। आज हमारे जीवन में सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है हमारी स्पिरिट, हमारी आत्मा, जिसे प्रभु सुरक्षा प्रदान करना चाहता है और सुरक्षा के घेरे में रखना चाहता है। क्यों हमें सुरक्षा की, हमें सुरक्षा पाने की नीड क्यों है, जरूरी क्यों है? क्योंकि पल पल में आज अगर आप देखो तो पल पल में टेंशन से झगड़े हैं, व्यभिचार है, लड़ाई झगड़ा है, तनाव है, व्यभिचार है, बहुत सारी ऐसी चीज जो शैतान के द्वारा किया गया है। लेकिन प्रभु चाहता है कि हम हम ये सबसे दूर रहें और एक मन होकर हमें रहना है, एक मन होकर प्रार्थना करना है, एक मन होकर इस महामारी के दौरान में सभी वैसे भाई बहनों के लिए दुआ करने जो तकलीफों में गुजर रहे हैं, क्योंकि प्रभु हमारा रक्षक है। और अब जब धर्मी जन मिलकर प्रार्थना करती है तो उस प्रार्थना का प्रभाव बहुत ज्यादा होता है मेरे प्रियो। आमीन। क्योंकि याकूब, मैंने पिछले ही पिछले संदेश में मैंने आपको बताया कि किस तरह याकूब की पत्री कहती है कि धर्मी जन एक मन होकर प्रार्थना करता है तो रोगी व्यक्ति को शिफा भी मिलती है और उसके अपराध भी क्षमा हो जाते हैं। हालेलुया। मेरे प्रिय, दूसरा तीमुथियुस अध्याय तीन का एक में संत पौलुस कहता है, लिखता है कि स्मरण रख कि अंतिम दिनों में कठिन समय आएगा। पौलुस हमें चिता रहा है, पौलुस हमें बता रहा है कि अंतिम समय में और भी बुरे दिन आएँगे। पहला पतरस आप अध्याय पांच के आठ में अगर पढ़ोगे तो उसमें लिखता है कि शैतान गरजने वाले सिंह की नाई फाड़ खाने को तैयार है। वो हमको ऐसी, वो ऐसी कंडीशन में है कि किसको फाड़ के खाए, किसके, किसके जीवन को नष्ट करे, किसकी आत्मा को नष्ट करे। लेकिन आज हम खुदा को शुक्र करते हैं कि प्रभु अब तक हमको ऐसी परिस्थिति में पड़ने नहीं दिया। आज अगर आप जीवित हो, महामारी से बचे हुए हो और अब तक अपने परिवारों के बीच में, तो ये सच में प्रभु का अनुग्रह है जो परमेश्वर ने आपको दुष्ट से बचा कर रखा है और अब तक प्रभु आपको संभाल कर रखा है। इसलिए मेरे प्रियो, हमें प्रार्थना में लगे रहना है और मसीह का विरोधी मसीह का विरोधी नहीं, बल्कि जो लोग मसीह को नहीं जानते वही लोग मसीह का, जो लोग मसीह को जानते नहीं हैं और मसीह के विरोध में रहते हैं, वो शैतान के द्वारा भरमाए गए हैं। जिस दिन प्रभु उनकी आँखों को खोलेगा तो वो भी सच्चे परमेश्वर को जानेगा। हालेलुया। शैतान तो हमेशा यही चाहता है कि आप, अ, इस झूठ में फंसे रहो, व्यभिचार में फंसे रहो, गलत कामों में फंसे रहो, अ, हर चीज से आपको वो नष्ट करने की कोशिश करता है, वो आपकी आत्मा को नष्ट करना चाहता है, लेकिन प्रभु ऐसा नहीं चाहता है। शैतान हमारे विचारों से खेलता है, इसलिए प्रभु, प्रभु हमें कहता है कि हमें रक्षा की जरूरत है। सबसे ज्यादा वो अटैक हमारे माइंड पे, हमारे विचारों पर करता है कि किस तरह हम नष्ट हो जाए और किस तरह हम शैतान की जालों में फंस जाए। लेकिन प्रभु का कलाम कहता है मेरे प्रियो कि यहोवा अपने सब प्रेमियों की तो रक्षा करता है, परंतु सब दुष्टों का वो क्या करता है, सत्यानाश करता है। हालेलुया। आप कैसे प्रभु में सेफ रहेंगे? भजन संहिता, संहिता चौरासी में अगर हम पढ़े 84 में, गौरैया ने भी अपने बच्चों को प्रभु के भवन में रखा था ताकि वह सुरक्षा में रहे। एक छोटी सी पक्षी गौरैया, जब वो भी, वो भी जानती है कि वो अपने बच्चों को कहाँ सेव कर सकती है, प्रभु के भवन में। तो आज प्रभु भी हमें कह रहा है कि हम कहाँ सेफ हो सकते हैं, हम कहाँ प्रभु में बच सकते हैं। आज हमें प्रभु में ही रहकर अपने जीवन को और अपने परिवार को और, और सबकी आत्माओं को हम बचा सकते हैं। प्रभु कहता है जितने उसे पुकारते हैं वो उसकी सुनता है, वरन वो उसके निकट ही रहता है। मेरे प्रियो, प्रभु क्रिस्त आपसे प्यार करता है और आपके आज भी आपको बचाना चाहता है। क्यों प्रभु ये कलाम आज हमारे लिए भेजा कि वो अपने डरवैयों की रक्षा करता। आप सभी जानते हैं कि शद्रक, मेशक, अबेदनगो वो भी प्रभु से प्रेम करते थे। वो कभी भी, वो कभी भी किसी भी हालत में उस राजा को दंडवत करना नहीं चाह रहे थे, राजा नबूकदनेस्सर को। ऐसे कठिन परिस्थितियों में सोचिए, उसको सात गुने धधकते हुए भट्टे की आग में उसको डाला गया, लेकिन फिर भी वो परमेश्वर के नाम के आगे, किसी और नाम के आगे झुकना नहीं चाहते थे। इस वजह से भी उन तीनों को क्या गया था, सात गुना धधकते हुए आग की भट्टी में डाला गया। और आप जानते हैं कि प्रभु ने किस तरह अपने डरवैये, अपने प्रेमियों की रक्षा करी। उस धधकते हुए आग में भी खुदावंद ने अपने बेटे यीशु को भेजकर, जो स्वयं परमेश्वर के रूप में दिख रहा था, आप बाइबल में पढ़ोगे कि नाजर राजा नबूकदनेस्सर कहता है कि मैं इन तीनों के बीच में एक और मनुष्य को देखता हूँ जो बिल्कुल मन परमेश्वर के पुत्र के समान दिख रहा। आप सोचिए, प्रभु अपने, अपने लोगों को बचाने के लिए, उसकी रक्षा करने के लिए खुदावंद स्वयं नीचे उतर आया और उनको आग से कुछ भी हानि नहीं होने दिया, सिर्फ उसके, उनके जो हाथों में बंधन बंधे थे वो जल गए थे। मेरे प्रियो, प्रभु क्रिस्त आज भी आपको बचाना चाहता है, वो नहीं चाहता है कि कोई भी आत्मा नष्ट हो। मेरे प्रियो, प्रभु आप अगर देखें तो बाइबल में ऐसे भरे पड़े हैं कि किस तरह प्रभु ने अपने लोगों की रक्षा करी है। नीनवे की रक्षा प्रभु ने कैसे की? पहले चेतावनी दी, जब उन्होंने चेतावनी को स्वीकारा तो लोग पश्चाताप किए और प्रभु ने उस नगर को नष्ट होने से बचाया और उसकी रक्षा करी और उन्हें आशीष दी। आज हमें भी पश्चाताप करना है अपने देश के लिए, अपने राज्य के लिए, अपने मोहल्ले के लिए, अपने पड़ोसियों के लिए, हर एक के लिए उनके गुनाहों का पश्चाताप करना है। संभवतः हो सके प्रभु हम पर दया करे और ये जो महामारी है वो टल जाए और प्रभु का अनुग्रह, उसकी दया हम पर होए। मेरे प्रियो, आज हम सबको सच्चाई के साथ, रूह के साथ खुदावंद को पुकारना है। आप जब ऐसा करते हो तो प्रभु आपकी पुकार को सुनता है। मेरे प्रियो, खुदावंद का हम शुक्र करते हैं कि आज जो ये वचन प्रभु ने हमें भेजा कि जो लोग, जो लोग प्रभु से, प्रभु को पुकारते हैं, अर्थात जो सच्चाई से पुकारते हैं, उन सबों के वो निकट रहता है। मतलब अब तक प्रभु हमारे निकट है मेरे प्रियो, अब तक वो हमारी बातों को सुन रहा है, अब तक वो हमसे चाहता है कि हम उसको सच्चाई से पुकारें, रूह से पुकारें, ताकि प्रभु हमारी बातों को सुनकर हमारे लिए भलाई को लाए। मेरे प्रियो, प्रभु जब यहोशापात को बचा सकता है, शद्रक मेशक अबेदनगो को बचा सकता है, आ, अय्यूब के जीवन की रक्षा कर सकता है, दाऊद के जीवन की रक्षा कर सकता है, तो वो हमारी भी जीवन की रक्षा करने में सक्षम है। जब वो लूत को बचाया उतने सदोम और अमोरा से और उसकी रक्षा कर, इसके परिवार की रक्षा करी, तो प्रभु आज चाहता है कि वो हमारी भी रक्षा करना चाहता है। निर्णय आपका है मेरे प्रियो कि आप प्रार्थना में जीवन बिताएँ या व्यर्थ की बातों में जीवन बिताएँ। आप ये समय पश्चाताप करें या व्यर्थ की बातों में अपने मन को लगाएँ। ये समय प्रभु चाहता है कि हम और आप उसको रूह से पुकारे, ताकि वो हमारी पुकार सुनकर हम सब डरवैयों की रक्षा करे। जैसे खुदावंद के भय पर चलने वाले उनके दास दासी, उनके नबी लोग थे और उन्होंने पुकारा और प्रभु ने उनकी रक्षा करी। मैं आपसे आपको कहना चाहूंगी रानी एस्तेर के बारे में। रानी एस्तेर में, रानी एस्तेर ने अपने प्रजा के लोगों को बचाने के लिए भी उसने भी उपवास किए, प्रार्थना की और खुदावंद ने अपनी दासी की प्रार्थना सुनकर पूरे प्रजा को बचाया। आज आप सभी को भी, जितने मेरे भाई बहन मेरे इस सरमन को सुनते हैं, प्रीच को सुनते हैं, मैं उन सबसे निवेदन करूंगी कि इस समय प्रार्थनाएं करें ताकि प्रभु आपके परिवार की, देश की, राज्य की, विश्व की और आपके अपने लोगों की रक्षा करे, क्योंकि खुदा चाहता है कि हम उसे पुकारें और जब हम उसको पुकारेंगे तो वो हमारी पुकार सुनकर हमारी रक्षा करेगा और दुष्ट को सत्यानाश करेगा और वो करता आया ही है। मेरे प्रियो, हम प्रभु का धन्यवाद करते हैं कि इतने सुंदर वचन प्रभु ने हमें भेजा, ताकि इस वचन के द्वारा प्रभु हमें बताना चाहता है कि आज भी हमें उसे पुकारना है ऐसी परिस्थितियों में भी, क्योंकि आप सभी जानते हैं पुराना नियम हो नया नियम हो, जितने लोग प्रभु को पुकारते थे प्रभु उनकी रक्षा करता आया है। नए नियम में आप सभी जानते हैं जब परमेश्वर के शागिर्द, परमेश्वर के चेले, परमेश्वर के खादिम उस नाव में बैठकर जा रहे थे जिसमें प्रभु भी सोया हुआ था, आंधी तूफान आया था, उस आंधी तूफान को भी प्रभु ने शांत किया और उनकी रक्षा की, उनके जीवन की रक्षा की। और प्रभु ने बताया कि जब तक वो प्रभु को पुकारेंगे प्रभु उनके साथ है और प्रभु हर कंडीशन में उनको बचाने में सक्षम है। जब प्रभु पुराने और नए नियम के लोगों को बचाने में सक्षम रहा तो वो क्या हमें और आपको बचा नहीं सकेगा? बिल्कुल बचा सकता है, क्योंकि वो हमारा रक्षक है। वचन कहता है यहोवा, भजन संहिता 121 में आप पढ़ेंगे, उसमें लिखता है यहोवा मेरा रक्षक है। हालेलुया। वो मेरे आने जाने की और मेरे प्राण की रक्षा करता है। यहोवा मेरे सदा की सदा का रक्षक है। ये अंतिम दिन बुरे दिन है, लेकिन इन समय में भी हम प्रभु में आनंदित हो सकते हैं। कैसे? जब हम अपने खुदावंद को पुकारते हैं और अपने आप को, अपने पूरे परिवार को, अपने देश को, राज्य को प्रभु के हाथ में सौंपते हैं और प्रभु ही हमें बचाता है और प्रभु ही हमें अब तक जीवन दिया है। तो मेरे प्रियो, आज मैं सिस्टर ज्योति आपको इंकरेज करती हूँ, उत्साहित करती हूँ कि ये समय पश्चाताप का है, पश्चाताप करे, प्रार्थना करे और प्रभु के शरण में आए। जिस तरह प्रभु अपने लोगों को बचाता है, आज हमें भी वो बचाने में उतना ही सक्षम है। प्रभु ने भजन संहिता 84 में बताया कि किस तरह गौरैया ने भी अपने बच्चों को उसके भवन में रखा, क्योंकि गौरैया जानती थी कि प्रभु के भवन में वो अपने बच्चों को सेफ रख सकती। हम प्रभु से भाग करके सुरक्षा नहीं पा सकते, हम प्रभु में रह कर ही सुरक्षा को पा सकते हैं। निर्णय आपका है, प्रभु से भागकर सुरक्षा चाहते हैं या प्रभु में रहकर सुरक्षा चाहते हैं, निर्णय आपका है मेरे प्रियो। प्रभु इस संदेश के द्वारा आप सभी भाई बहनों को बहुत आयत की आशीष दे। आज आप इस संदेश से आशीष पाए हैं, मैं विश्वास करती हूँ, तो जरूर और लोगों तक भी शेयर करें ताकि इस महामारी के दौरान उन सबको परमेश्वर के वचन से हिम्मत मिले और वो भी प्रभु में प्रार्थना करें और प्रभु में, में रहकर अपनी सुरक्षा को पाएं। खुदावंद इस वचन के द्वारा आप सभी भाई बहनों को बहुत आशीष और बरकत दे। जय मसीह की। Praise the Lord. Shalom everyone.